Hello friends, आज अपन CA-FINAL में फेमा का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, import import of goods and service, जो अभी अभी लेटेस्ट आपके सिलेबस में इंक्लूड हुआ है। Master direction of R B I relating to import of goods and service. इसके कुछ साइलेंट फीचर अपने सिलेबस में कवर किए गए हैं, पूरा मास्टर डायरेक्शन कवर नहीं है, कुछ silent important feature master direction के कवर किए गए हैं। बेसिकली ओवरव्यू मैं आपको इस टॉपिक का ये दे दे रहा हूँ। जैसे अपन एक्सपोर्ट में export of goods and service के बारे में रेगुलेशन फेमा में किए हैं, उसी तरह इंपोर्ट के बारे में आरबीआई के अलग से डायरेक्शन इशू हुए हैं, मास्टर डायरेक्शन इंपोर्ट के बारे में। इसमें बेसिकली ये दिया गया है कि इंपोर्ट का टाइम लिमिट पेमेंट करने का क्या होना चाहिए, time limit for payment of import of goods, और इंपोर्ट का जो पेमेंट होगा वो बोनाफाइड ट्रांजैक्शन के लिए होना चाहिए, फेक ट्रांजैक्शन के लिए नहीं होना चाहिए, आर्टिफिशियल ट्रांजैक्शन के लिए नहीं, फेक बोनाफाइड मतलब रियल में गुड्स इंपोर्ट होना चाहिए, सर्विस इंपोर्ट होनी चाहिए इंडिया में। इसके लिए आपको प्रूफ सबमिट करना पड़ेगा और ये सभी फॉर्मेलिटी कौन चेक करेगा, एडी कैटेगरी वन बैंक पर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि भैया आपको चेक करना है, क्योंकि पेमेंट आप ही के थ्रू जाएगा फॉरेन में इंपोर्ट का, तो आपको चेक करना है कि इंपोर्टर ने एक्चुअल में गुड्स का इंपोर्ट किया है कि नहीं, सर्विस का इंपोर्ट किया है कि नहीं। तो एक बेसिक देखिए फ्लो चार्ट के थ्रू मैं आपको इसका ओवरव्यू एक्सप्लेन कर रहा हूं। देखिए इंडियन इंपोर्टर है, इसने फॉरेन सेलर से गुड्स इंपोर्ट किया, इंपोर्ट ऑफ गुड्स। तो गुड्स इंपोर्ट होने के बाद उसको फर्निश करना है evidence of import, like bill of entry हो गई, कस्टम असेसमेंट सर्टिफिकेट हो गया, ये उसको प्रोड्यूस करना है before the A D category one bank के पास। एडी कैटेगरी वन बैंक के पास उसको फर्निश करना है प्रूफ ऑफ इंपोर्ट। और now the A D category one bank क्या करेगा, पेमेंट कर देगा, payment of import to the foreign seller in dollar या फॉरेन करेंसी में। तो जैसे ही उसको प्रूफ मिलता है तो पेमेंट ऑफ इंपोर्ट कर देगा फॉरेन सेलर को A D category one bank on behalf of Indian importer. Importer की एक और ड्यूटी दी गई है, उसको अपडेट करना है इंफॉर्मेशन अबाउट the import के बारे में। एक अलग से Website गवर्नमेंट ने इसके बारे में अलग से एक Website है I D P M S, update the information about the import of goods and services. I D P M S that means import data processing and monitoring system. I D P M S में आपको इंपोर्ट करना है, अपडेट करना है इंफॉर्मेशन अबाउट the import. और ये कौन सी Website में है, कस्टम की Website में है, Indian custom electronic gateway of government of India.
तो आईसी गेट ये केवल नॉलेज के लिए है। इस ये Website है, इस Website में आपको ये वेब पेज मिलेगा I D P M S का, import data processing and monitoring system. इसमें आपको अपडेट इंपोर्टर की ड्यूटी है कि जो भी इंपोर्ट किया है उसकी डेटा को, उसके इंफॉर्मेशन को अपडेट करना है। फर्दर अब इंपोर्ट की लायबिलिटी पेमेंट की, जैसे एक्सपोर्ट में नाइन मंथ था, फिफ्टीन मंथ था, इंपोर्ट में टाइम लिमिट है सिक्स मंथ के अंदर इंपोर्ट का रेमिटेंस हो जाना चाहिए सिक्स मंथ के अंदर। लेकिन अगर डिस्प्यूट में चल रहा है, इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के बीच में डिस्प्यूट हो गया है regarding the quality of goods, या पेमेंट की डिफिकल्टी आ गई है, इंडियन इंपोर्टर के पास फाइनेंशियल डिफिकल्टी आ गई है, तो वो एक्सटेंशन ले सकता है और एक्सटेंशन मैक्सिमम हो सकता है up to three years from the date of shipment. At a one time maximum extension हो सकता है सिक्स मंथ का, और टोटल पीरियड जो रहेगा वो अप टू थ्री इयर्स का हो सकता है from the date of shipment. जिस दिन गुड्स शिपमेंट हुआ था, शिपमेंट उसके सिक्स मंथ के अंदर ओरिजिनल टाइम लिमिट है, पेमेंट आपको इतने दिन के अंदर नॉर्मल टाइम लिमिट है, पेमेंट कर देना है, रेमिटेंस कर देना है इंपोर्ट की मनी। लेकिन अगर आपको फाइनेंशियल डिफिकल्टी है या फिर आ, कोई डिस्प्यूट है क्वालिटी ऑफ गुड्स के बारे में, तो आप एक्सटेंशन ले सकते हैं। वन टाइम में, एक बार में एक्सटेंशन एक समय में मैक्सिमम सिक्स मंथ का मिलेगा और total period of three years from the date of shipment, total extension three years से अधिक नहीं होगा फ्रॉम the date of, याद रखिएगा शिपमेंट, यानी ओरिजिनल पीरियड सिक्स मंथ का है प्लस थ्री इयर्स एक्स्ट्रा नहीं है, टू एंड हाफ ईयर होंगे, क्योंकि three year from the date of shipment word use किया गया है लॉ में, और one time extension six month का हो सकता है। फर्दर अगर मैंने अगर मैंने डिफर्ड क्रेडिट सिस्टम के थ्रू इंपोर्ट किया है, डिफर्ड क्रेडिट सिस्टम मतलब डिफर्ड क्रेडिट मतलब क्रेडिट में या इंस्टॉलमेंट में, इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करूंगा इंपोर्ट का या क्रेडिट में, तो मैक्सिमम पीरियड होना चाहिए अप टू फाइव ईयर, मतलब पांच साल के अंदर आपको पेमेंट पूरा कर देना है इंपोर्ट का। और अपन पढ़ चुके हैं ई सी बी में इसको अगर थ्री इयर्स या उससे अधिक का है तो उसको ई सी बी माना जाएगा, एक्सटर्नल कमर्शियल ट्रेड क्रेडिट माना जाएगा, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। अगर ट्रेड क्रेडिट थ्री इयर्स या उससे अधिक का है तो उसे ई सी बी के नॉर्म्स भी कंप्लाई करने पड़ेंगे। तो अगर मैंने डिफर्ड क्रेडिट सिस्टम में परचेज किया है, गुड्स इंपोर्ट किया है, तो मैक्सिमम पीरियड पेमेंट का कितना होगा, up to five year maximum हो सकता है।
और साथ में अगर तीन साल से अधिक हुआ तो ई सी बी के नॉर्म्स भी आपको क्या करने पड़ेंगे, कंप्लाई करने पड़ेंगे। ये एक कंसेप्ट यहां पर दिया गया है। सेकेंड कंसेप्ट यहां पर गारंटी के बारे में दिया गया है कि क्या इंडियन पार्टी फॉरेनर के फॉरेनर को गारंटी दे सकती है क्या, गारंटी के बारे में यहां पर लॉ दिया गया है इस डायरेक्शन में। और तीसरा सर्विस के इंपोर्ट के बारे में दिया गया है, सर्विस के इंपोर्ट के बारे में। अगर सर्विस लाइक इंडियन कंपनी है, अगर उसने फॉरेन की किसी कंसल्टेंसी फर्म से कंसल्टेंसी सर्विस ली है, प्रोजेक्ट कंसल्टेंसी सर्विस, तो उसके पेमेंट के बारे में रिक्वायरमेंट दी गई है यहां पर सर्विस के बारे में। तो आते हैं, मैं आपको सबसे पहले सर्विस के इंपोर्ट के ट्रांजैक्शन के बारे में एक्सप्लेन कर रहा हूं। सीट से अपन देखते हैं। सबसे last, issuance of guarantee by authorised dealer. An authorized dealer may in ordinary course of business, authorized dealer मतलब authorized bank, category one bank, give a guarantee in favor of non-resident service provider on behalf of resident service importer। मतलब इंडियन कंपनी है, इसने फॉरेन कंपनी से सर्विस ली है और एक बैंक है एडी कैटेगरी बैंक, ये इसको गारंटी दे सकता है, गारंटी पेमेंट के बारे में, सर्विस के पेमेंट के बारे में, on behalf of Indian importer, subject to such terms and condition stipulated by the R B I from time to time. Subject to such terms and condition जो आरबीआई बताएगी टाइम टू टाइम। और क्या टर्म्स एंड कंडीशन है देखिए, लिमिट ऑफ प्रोवाइडिंग गारंटी नीचे दिया गया terms and condition, where a service importer is other than P S U department और undertaking of government of India और स्टेट गवर्नमेंट। मतलब अगर सर्विस प्रोवाइडेड प्राइवेट सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर कंपनी है, सर्विस प्रोवाइडर मतलब service importer, sorry service importer, जो इंपोर्टर कर रहा है, जो इंडियन पार्टी है वो क्या है, प्राइवेट पार्टी है, प्राइवेट सेक्टर कंपनी है, तो no guarantee for an amount exceeding, no guarantee for an amount five lakhs dollar, five lakhs dollar है ना, फाइव लैक्स कर लीजिएगा, सेल बी इशूड। मतलब A D category one bank five lakhs dollar या उससे अधिक की गारंटी इशू नहीं कर सकता। अगर service importer public sector company है, P S U public sector company या department of undertaking of government of India या स्टेट गवर्नमेंट है, तो पांच लाख से अगर एक lakh, one lakh dollars, one lakhs है ना, ध्यान रखिएगा, वन लैक्स डॉलर या उससे अधिक करना है shall be issue without the prior permission. मतलब अगर एक लाख से या उससे अधिक की गारंटी अगर इशू करना है तो अप्रूवल लेनी पड़ेगी Ministry of Finance Government of India, Ministry of Finance Government of India. तो एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि अगर सर्विस इंपोर्टर प्राइवेट सेक्टर है, पांच लाख है उससे अधिक तो हो ही नहीं सकता, नो परमिशन वाला भी रूट नहीं है। मतलब मैक्सिमम पांच लाख तक के अंदर की गारंटी इशू हो सकती है, पांच लाख से अधिक करोगे ना तो परमिसिबल नहीं है। तो फाइनल कंक्लूजन याद रखिएगा, प्राइवेट सेक्टर के बिहाफ में अगर guarantee A D one category one देना चाहता है तो मैक्सिमम दे सकते हैं कितना, फाइव लाख डॉलर, उससे अधिक देना है तो प्रोहिबिटेड है। और पब्लिक सेक्टर के लिए एक लाख डॉलर है, उससे अधिक करना है तो Ministry of Finance Government of India से प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी। तो अभी तक का कंसेप्ट, टाइम लिमिट याद रखना, इंपोर्ट पेमेंट की six month normal time limit है। अगर डिस्प्यूट हो गया है या फिर फाइनेंशियल डिफिकल्टी इंपोर्टर को, तो एक्सटेंशन ले सकता है वो एडी कैटेगरी वन के पास। और एक्सटेंशन मैक्सिमम कितना हो सकता है, maximum up to three years, but one time maximum six month. और अगर डिफर्ड क्रेडिट सिस्टम के थ्रू अगर मैंने परचेज किया बायर सप्लायर क्रेडिट, तो अप टू फाइव ईयर्स। तो अब अब अपन सीट से कवर करते हैं। फर्स्ट पेज में आप देखेंगे एक्सटेंड रेगुलेशन, हर जगह जैसे ई सी बी में ओवरसीज डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के मास्टर डायरेक्शन में और इंपोर्ट के मास्टर डायरेक्शन में ये वर्ड आपको मिलेगा, एक्सटेंड, एक्सटेंड वर्ड मिलेगा, E X T E N T. Extend का मतलब होता है the regulation that are still active and in force, मतलब ऐसे रेगुलेशन जो अभी करेंटली अप्लीकेबल हैं, स्टिल फोर्स में हैं, एक्टिव हैं, उसे अपन बोलते हैं extend. Import of goods and service into India, section five of FEMA में ये करेंट अकाउंट ट्रांजैक्शन है तो सेक्शन फाइव अप्लाई होगा। और read with the FEMA current account transaction rule two thousand. Authority import को कौन रेगुलेट करता है? Director General of Foreign Trade D G F T, Director General of Foreign Trade under the Ministry of Commerce and Industries, Department of Commerce, Government of India.
Authorised dealer की ड्यूटी है shall ensure that import into the India are in conformity with the foreign trade policies, foreign exchange management current account transaction rule two thousand and R B I direction. तो एडी कैटेगरी वन पर ऑब्लिगेशन दिया गया है कि उसको इंश्योर करना है कि जितने भी इंपोर्ट हो रहे हैं इंडिया में उसमें फॉरेन ट्रेड पॉलिसी का कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं, foreign exchange management current account transaction rule का कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं और आरबीआई डायरेक्शन का कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं। ये अथोराइज डीलर कैटेगरी वन की ड्यूटी है। जर्नल गाइडलाइंस ऑफ इंपोर्ट केवल रेफरेंस के लिए, not exam में कभी क्वेश्चन आने वाला नहीं है। Rule and regulation to be followed by the authorised dealer from foreign exchange angle while undertaking import payment. जब क्योंकि पेमेंट किसके थ्रू होगा, एडी कैटेगरी वन बैंक के थ्रू होगा, तो जब भी पेमेंट करेगा A D category one on behalf of their client, मतलब इंपोर्टर के बिहाफ में, तो उसको मास्टर डायरेक्शन में जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो फॉलो करने हैं। और अगर कोई स्पेसिफिक रेगुलेशन नहीं दिया गया है तो नॉर्मल ट्रेड प्रैक्टिस अडॉप्ट करनी है जो नॉर्मल फॉलो की जा रही है custom, and also know your customer K Y C guideline comply करनी इन ऑल their dealing, मतलब जितने भी पेमेंट करेगा वो उसमें के वाई सी की जो गाइडलाइन आरबीआई ने प्रिस्क्राइब की है वो फॉलो करनी है एडी कैटेगरी वन बैंक को। रेमिटेंस फॉर इंपोर्ट पेमेंट, तभी पेमेंट करेगा A D category bank that all requisite detail are made available by the importer, मतलब इंपोर्टर ने जितनी भी इंपोर्ट के बारे में इंफॉर्मेशन है वो अपन ने पढ़ा था, I import data mon import data I D P M S import data processing and monitoring system, इसमें अपडेट कर दी है, यानी all detail of import are made available by the importer and remittance is for bonafide trade transaction, मतलब रियल ट्रांजेक्शन होना चाहिए as per the applicable law in the force. तो इंपोर्टर ने सभी डिटेल अवेलेबल करवा दी है इंपोर्ट के बारे में, और इंपोर्ट का जो पेमेंट हो रहा है वो बोनाफाइड इंपोर्ट के बारे में हो रहा है, तभी रेमिटेंस करेगा एडी कैटेगरी वन बैंक। इस मास्टर डायरेक्शन में अपने को चार चीज़ें करनी है जो अपने सिलेबस में कवर की गई है। इंस्टीट्यूट ने चार चीज़ें कवर की है जो अपने स्टडी मॉड्यूल में कवर हैं। The first is the obligation of purchaser of foreign exchange, मतलब इंपोर्टर जो फॉरेन एक्सचेंज एक्वायर करेगा authorised dealer category one bank से for payment of import transaction, तो उसकी ड्यूटी दी गई है कि उसको उसी पर्पज के लिए यूज करना है जिस पर्पज के लिए एक्वायर कर रहा है, या फिर अदर परमिटेड पर्पज के लिए भी यूज कर सकता है। इसका मतलब वो रूल थ्री जो अपन करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन में रूल थ्री पढ़ते हैं फेमा के current account transaction rule two thousand में, उसमें रूल थ्री में प्रोहिबिटेड ट्रांजेक्शन दिए गए उसके लिए यूज नहीं कर सकता, ये ऑब्लिगेशन दिया गया है।
Second, time limit दी गई है कि कितने दिन के अंदर पेमेंट करना है। कल मैंने आपको इस क्लास में आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। नॉर्मल टाइम लिमिट है सिक्स मंथ के अंदर इंपोर्ट का पेमेंट रेमिटेंस हो जाना चाहिए from the shipment of the goods. And import of foreign exchange Indian rupees, मतलब अपन फॉरेन एक्सचेंज भी इंपोर्ट कर सकते हैं। ये कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है। Export import of the currency, Indian और फॉरेन करेंसी का इंपोर्ट करना, उसके बारे में लॉ दिया गया है कि एक पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया क्या फॉरेन एक्सचेंज को इंपोर्ट कर सकता है क्या। अगर आप इंडिया बाहर जा रहे हैं और अपने साथ करेंसी ले जा रहे हैं तो ये माना जाएगा कि आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और अगर आप फॉरेन से इंडिया आ रहे हैं और इंडिया आते समय आप फॉरेन करेंसी या इंडियन करेंसी अपने साथ में ला रहे हैं तो इसे इंपोर्ट ऑफ करेंसी माना जाएगा। तो ये इसके बारे में यहाँ पर इंपोर्ट के बारे में दिया गया है, फॉरेन करेंसी और इंडियन रुपीस के इंपोर्ट के बारे में। And issue of guarantee by an authorised dealer, कल अप, अभी अपन ने किया था कि सर्विस प्रोवाइडर के बिहाफ में, सर्विस इंपोर्टर के बिहाफ में एडी कैटेगरी वन इंपोर्ट दे सकता है, गारंटी प्रोवाइड कर सकता है इंपोर्ट ट्रांजैक्शन के बारे में। अगर वो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है तो एक लाख डॉलर तक, उससे अधिक तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी। और प्राइवेट सेक्टर के लिए पाँच लाख डॉलर तक परमिसिबल है, उसके अधिक की गारंटी प्रोवाइड नहीं की जा सकती। नो अप्रूवल, कोई अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं है। मैक्सिमम लिमिट है फाइव लैक्स यू एस डॉलर। तो ये चार चीज़ें अपन करेंगे। पहला, obligation of purchaser of foreign exchange in terms of section ten sub section six, जिसमें फेमा में अथोराइज डीलर के बारे में दिया गया है। Any person acquiring foreign exchange is permitted to use either for the purpose mention in the declaration made by him to an authorised dealer. जो डिक्लेरेशन देता है, जब भी अपन फॉरेन करेंसी एक्वायर करते हैं अथोराइज डीलर से, तो अपने को एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है जिसमें अपने को पर्पज मेंशन करना पड़ता है, किस पर्पज के लिए यूज किया जाएगा। तो उसी पर्पज के लिए यूज करना है जिस पर्पज के लिए हमने डिक्लेरेशन में मेंशन किया है इंपोर्टर ने, या any other purpose for which acquisition of foreign exchange is permissible under the said act, rules और रेगुलेशन मेड there under, या एनी अदर परमिटेड पर्पज के लिए यूज किया जा सकता है। Evidence of import, where the foreign exchange acquire have been utilized for import of the goods into India, the A D category one bank should ensure that importer furnish the evidence of import like bill of entry, custom assessment certificate in the import data processing and monitoring system I D P M S.
Postal appraisal form, ये भी एक प्रूफ है इंपोर्ट करने का। अगर अपन ने पोस्ट के थ्रू इंपोर्ट किया है तो अपने को एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है कस्टम में रिगार्डिंग the कि हमको इंपोर्ट हमने किया है और हमको ये गुड्स रिसीव हो गया है, इसके बारे में एक आपको डिक्लेरेशन देना पड़ता है जिसको अपन बोलते हैं पोस्टल अप्रेसल फॉर्म या custom assessment certificate. These are the proof of the import. Bill of entry हो गया, पोस्टल अप्रेसल फॉर्म हो गया, कस्टम असेसमेंट सर्टिफिकेट हो गया। A D category should satisfy himself that goods equivalent to the value of remittance have been imported. मतलब गुड्स एक्चुअली इंपोर्ट हुआ है कि नहीं उसको इंश्योर करना है कि एक्चुअल में गुड्स इंपोर्ट हुआ है कि नहीं। एंड थर्ड कंडीशन है A D should ensure that all import remittance outstanding on the notified date of are uploaded in the I D P में। मतलब जितने भी इंपोर्ट के रेमिटेंस आउटस्टैंडिंग है ना, मतलब इंपोर्ट की इंफॉर्मेशन अपडेटेड हो गई है in the import data processing and monitoring system. तो तीन कंडीशन है, इंपोर्टर ने फर्निश कर दिया evidence of import, second goods equivalent to the value of remittance have been actually imported, goods actually import हो गया है, और जितने भी इंपोर्ट के डेटा है उसको अपडेट कर दिया है गया है इंपोर्टर के द्वारा in the I D P M S में। Mode of payment, A P R I may make payment for import of goods in foreign exchange through an international card through the debit credit card servicing bank in India against the charge slip signed by the importer. Charge slip क्या होता है? बेसिकली जब अपन गुड्स खरीदते हैं ना, तो जो सेलर होता है ना वो आपको एक सेल का एक रिसिप्ट देता है कि इतना हमने आपको गुड्स सेल किया है, उसको इंपोर्टर साइन करता है। और from such other mode prescribed by the R B I from time to time. Import transaction should be in conformity with the extant provision, मतलब जो प्रोविजन इन फोर्स में है with the foreign trade policy, जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंगली हुआ है कि नहीं transaction. Other mode of payment, rupees में पेमेंट करना, एक P R I I rupees में पेमेंट कर सकता है towards the meeting expense on account of boarding, lodging, service related thereto, travel to and from and within India of P R O I who is on visit to India. मतलब एक फॉरेनर इंडिया आया था, उसका जो भी खर्चा लगेगा इंडिया में बोर्डिंग का, लॉजिंग का या ट्रैवलिंग का, टू और फ्रॉम या विद इन इंडिया, इन सभी खर्चे को पी आर आई आई उसके बिहाफ में रुपीज़ में पेमेंट कर सकता है।
तो यहाँ पर रुपीज़ में पेमेंट कर रहा है, कौन कर रहा है? पी आर आई आई। किसके लिए खर्चा कर रहा है? On behalf of the P R O I. And second, by means of cross cheque or draft as consideration for purchase of gold or silver in any form imported by such person in accordance with terms and condition imposed under any order issued by the central government under Foreign Trade Development and Regulation Act nineteen ninety-two or under any other law, rules and regulation for the time being force. तो अगर पी आर आई आई ने अगर इंपोर्ट किया है गोल्ड और सिल्वर का in accordance with terms and condition imposed under any order issued by the central government under the Foreign Trade Development and Regulation Act और अंडर एनी, तो इस केस में हम क्रॉस चेक से या बैंक ड्राफ्ट से पेमेंट कर सकते हैं। और थर्ड है, एक company or resident in India may make payment in rupees. India rupees में पेमेंट किया जा सकता है, एक इंडियन कंपनी पेमेंट कर सकती है to its non whole time director, that means part time director who is resident outside India. मतलब इंडियन कंपनी का एक डायरेक्टर फॉरेनर था, जो नॉन होल टाइम डायरेक्टर था, that means part time director था, who is resident outside India is on visit to India for company work, जो इंडिया आता है कंपनी वर्क के लिए, and is entitled to payment of sitting fees, commission or remuneration and travelling expense to or from and within India in accordance with the provision contained in the M O A article or any agreement entered into or in any resolution passed by the company in general meeting or board of director. तो कंपनी का, इंडियन कंपनी है जिसका एक डायरेक्टर फॉरेनर है, जो नॉन होल टाइम डायरेक्टर है, वो इंडिया आता है कंपनी के वर्क के लिए, तो उसको पेमेंट किया जा सकता है sitting fees, remuneration, commission in accordance with the M O A article या जनरल मीटिंग ने अथोराइज किया या बोर्ड ने अथोराइज किया रिजोल्यूशन पास करके, तो उसको रुपीज़ में हम इंडिया में पेमेंट कर सकते हैं पी आर ओ आई को। नेक्स्ट सेकंड वेरी इंपॉर्टेंट है time limit of settlement of payment. तो अभी तक फर्स्ट पॉइंट में क्या था? ऑब्लिगेशन था, पेमेंट कैसे करना है, international credit card, debit card या एनी अदर मोड जो आर बी आई अप्रूव करेगी, और एविडेंस प्रोड्यूस करने एडी कैटेगरी वन बैंक के पास, तभी वो पेमेंट करेगा। इंपोर्ट के जो एविडेंस है लाइक बिल ऑफ एंट्री और इंपोर्ट की जो डेटा है वो अपने को अपडेट करनी है इन the I D P M S में। अब सेकेंड कंसेप्ट है time limit for settlement of import in terms of extant regulation, जो अभी अप्लीकेबल रेगुलेशन है, in terms of applicable regulation in force, remittance against import should be completed within six month from the date of shipment. मतलब सिक्स मंथ के अंदर रेमिटेंस कंप्लीट हो जाना चाहिए, पेमेंट हो जाना चाहिए। एक्सेप्शन, लेकिन कुछ अमाउंट अपन विथहोल्ड कर सकते हैं towards the guarantee of performance. Like मैंने हंड्रेड करोड़ का अगर इंपोर्ट किया हंड्रेड करोड़ रुपीस का, तो एग्जांपल थर्टी परसेंट मैं विथहोल्ड कर सकता हूं for performance of the goods, कि अगर उस गुड्स का सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस होगा तभी मैं थर्टी परसेंट बैलेंस पेमेंट करूंगा, लेकिन सेवेंटी परसेंट जो पेमेंट है वो आपका सिक्स मंथ के अंदर हो जाना चाहिए। बैलेंस दो थर्टी परसेंट है on satisfactory performance of goods, तो बैलेंस विथहोल्ड किया जा सकता है फॉर परफॉर्मेंस गारंटी के लिए। A D bank may permit settlement of import due delay to dispute financial difficulty, मतलब एक्सटेंशन किया जा सकता है due to the financial difficulty है, इंपोर्टर के पास फंड की कमी है, या फिर डिस्प्यूट आ गया है, जो वो इंपोर्ट था उसमें क्वालिटी के बारे में डिस्प्यूट आ गया है, तो इस केस में एडी कैटेगरी वन एक्सटेंड कर सकता है टाइम लिमिट जो सिक्स मंथ है उसको एक्सटेंड कर सकता है। Interest if any on such delay payment bill or overdue interest is payable only for a period up to three years from the date of shipment at the rate prescribed for the trade credit from the time to time. तो डिले पेमेंट का इंटरेस्ट दिया जा सकता है, लेकिन मैक्सिमम कितने साल तक का, up to three years from the date of shipment at the rate prescribe for trade credit from time to time. Deferred credit मतलब इंस्टॉलमेंट में हमने खरीदा है या क्रेडिट में खरीदा है, तो deferred credit arrangement including supplier credit and buyer credit. Supplier मतलब इंपोर्टर आपको फाइनेंस करके देता है, बायर क्रेडिट मतलब बायर खुद अपना फाइनेंस करवाता है। तो deferred payment arrangement supplier and buyer credit. तो सप्लायर क्रेडिट क्या होता है? सप्लायर क्रेडिट बेसिकली अपने को खुद जिससे अपन ने इंपोर्ट किया है ना गुड्स, वो सप्लायर खुद अपने को क्रेडिट देता है। और बायर क्रेडिट का मतलब बायर खुद अरेंज करता है फाइनेंसर, क्रेडिट लेने के लिए बायर ना फाइनेंसर अरेंज करता है आउटसाइड इंडिया। मतलब बायर को क्योंकि पैसे की ज़रूरत है गुड्स खरीदने के लिए, तो बायर ना खुद, इंपोर्टर खुद अरेंज करता है फाइनेंसर आउटसाइड इंडिया, इंडिया से बाहर कोई फाइनेंसर जो लोन देने को रेडी हो, ट्रेड क्रेडिट देने को रेडी हो। तो यहाँ पर पाँच साल का है, उसे are treated as trade credit for which procedural guideline as laid down in the master circular for E C B। क्योंकि अपन ने पढ़ा था ई सी बी में, याद करिए कि अगर तीन साल का ट्रेड क्रेडिट है तो उसे ई सी बी के फ्रेमवर्क अप्लीकेबल होंगे। तो यहाँ पर भी उसका रेफरेंस दे दिया गया है कि उसको ट्रेड क्रेडिट माना जाएगा और उसके लिए अप्लीकेबल मास्टर डायरेक्शन जो है सर्कुलर है ई सी बी के नॉर्म्स अप्लाई होंगे। एक्सटेंशन के लिए लिमिट, एक्सटेंशन किस केस में है ये? नॉर्मल जो सिक्स मंथ वाला है ना नॉर्मल इंपोर्ट, उसमें एक्सटेंशन का लॉ है, याद रख लीजिएगा। Limit for extension for normal import.
Limit for extension for normal import, maximum six month का extension at a one time दे सकता है और टोटल एक्सटेंशन पीरियड जो हो सकता है up to three years of the shipment of the goods. तो मैक्सिमम एक्सटेंशन तीन साल from the date of shipment of goods हो सकता है अप टू, यानी कि original six month, six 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 और सिक्स और सिक्स, तो ये तीन साल हो गया टोटल। ये ओरिजिनल पीरियड और first extension, second, third, fourth, fifth, total period हो गया थ्री इयर्स। और एक्सटेंशन किस रीजन की वजह से मिल रहा है? डिस्प्यूट है क्वांटिटी क्वालिटी में, फाइनेंशियल डिफिकल्टी है, या इंपोर्टर ने सूट फाइल कर दिया है एक्सपोर्टर के अगेंस्ट में, सेलर के अगेंस्ट में। In case where sector specific guideline have been issued by R B I for extension of time like rough cut and polish diamond का अगर अपन ने इंपोर्ट किया है तो उसके लिए आरबीआई ने अलग से एक्सटेंशन के लिए अलग से टाइम लिमिट दिया है। तो where R B I has issued the sector specific guideline for import of the goods like जो डायमंड है, रफ कट और पॉलिश डायमंड के इंपोर्ट के लिए, तो उसके लिए वो टाइम लिमिट अप्लाई होगी। और वहाँ पर एक सौ अस्सी दिन दिया हुआ है, केवल आपके नॉलेज के लिए है, एक सौ अस्सी दिन का एक्सटेंशन दिया जा सकता है। While granting extension of time the A D category one bank must ensure that, जब एक्सटेंशन ग्रांट करेगा ना तो एडी कैटेगरी बैंक ये तीन कंडीशन कंसीडर करेगा। First, import transaction cover by the invoice not under investigation by D O E और सी बी आई और अदर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी। तो जो इंपोर्ट ट्रांजैक्शन है उसकी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं चल रही है by the D O E, director of enforcement, C B I के द्वारा या फिर अदर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के द्वारा। While considering extension beyond the one year from the date of remittance, यहाँ पर रेमिटेंस को अपन रीड कर सकते हैं from the date of shipment. ये क्लेरिफिकेशन में दिया हुआ है, जो आरबीआई का मास्टर डायरेक्शन है ना इंपोर्ट का, उसमें क्लेरिफिकेशन में दिया है कि डेट ऑफ रेमिटेंस को आप डेट ऑफ शिपमेंट भी रीड कर सकते हैं। इसका मतलब एक साल से बियॉन्ड अगर एक्सटेंशन दिया जा रहा है तो total outstanding of the importer, जो पैसा देना बाकी है इंपोर्टर को, does not exceed lower of one million U S dollar और ten percent of average import remittance during the preceding two financial year, whichever is lower. तो अगर एक साल से अधिक का एक्सटेंशन दिया जा रहा है from the date of shipment, मतलब six month original plus six month हो चुका है एक बार एक्सटेंशन, सेकेंड बार और एक्सटेंशन अगर दिया जाएगा तो टोटल आउटस्टैंडिंग जो रेमिटेंस करना बाकी है वो इससे अधिक नहीं होना चाहिए। Lower of following, that means one million U S dollar और ten percent of the average remittance during the last two preceding financial year. पिछले दो फाइनेंशियल ईयर में जो एवरेज रेमिटेंस हुआ होगा उसका दस परसेंट एवरेज इंपोर्ट रेमिटेंस। तो ये लिमिट याद रखनी है कि अगर extension beyond the one year हो रहा है from the date of remittance word दिया, इसको अपन शिपमेंट वर्ड यूज करेंगे। जिस दिन गुड्स शिपमेंट हुआ था उसके एक एक साल से अधिक का अगर टोटल एक्सटेंशन हो रहा है तो जो आउटस्टैंडिंग रेमिटेंस करना बाकी है वो should be lower than following one million U S dollar और ten percent of the average import remittance made during the last two financial year. Where extension of time have been granted by A D category one bank, the date up to which extension is granted may be indicated in the remark column. तो जो अप्रूवल ग्रांट करेगा उसमें रिमार्क कॉलम में वो जरूर इंडिकेट करेगा कि कितने पीरियड का एक्सटेंशन दिया गया है। ये एडी कैटेगरी वन की ड्यूटी है। Cases not cover by above instruction और बियॉन्ड the above limit, मतलब अगर लिमिट से अधिक है, अगर मान लीजिए ये अपना आउटस्टैंडिंग अमाउंट इस अमाउंट से अधिक है तो उसको रीजनल उसके एक्सटेंशन के लिए फिर आरबीआई के पास जाएगा अप्रूवल के लिए, रीजनल ऑफिस ऑफ आरबीआई। और जो भी एक्सटेंशन होगा उसको नोट डाउन किया जाएगा। The extension period shall be reported in the I D P M S. मैंने बताया था जितने भी इंपोर्ट्स के इंफॉर्मेशन है वो आपको तुरंत अपडेट करना है, तो एक्सटेंशन मिलने के बाद आपको इसको अपडेट कर देना I D P M S में। अब third concept, import of foreign exchange and rupees, Indian rupees. Except as otherwise provided in the regulation, no person shall without general or special permission of R B I import or bring into India any foreign currency. Import of foreign currency including cheque is governed by section three six section subsection three clause G of Foreign Exchange Management Act and Foreign Exchange Management Export and Import of Currency Regulation two thousand.
तो अगर कोई भी पी आर आई आई अगर इंपोर्ट कर रहा है फॉरेन करेंसी इंक्लूडिंग चेक को, तो फेमा और foreign exchange management export of import export and import of currency regulation two thousand comply करना है। तो फिर से एक बार ये लॉ क्या बोलता है, except provided in this regulation, general restriction दे दी गई कि कोई भी पर्सन विदाउट जनरल और special permission of R B I import नहीं कर सकता है और bring into any foreign security currency, foreign currency. Import of foreign currency include cheque is governed by section six subsection three clause G of Foreign Exchange Management Act and also Foreign Exchange Management Export and Import of Currency Regulation two thousand. Second, R B I may allow to bring into Indian currency notes of Government of India और R B I. Currency note और बैंक नोट में क्या डिफरेंस होता है ध्यान रखिएगा। करेंसी नोट और बैंक नोट, जैसे इंडिया में करेंसी नोट मतलब जो गवर्नमेंट इशू करती है, गवर्नमेंट, जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर का साइन रहता है। बैंक नोट जो आरबीआई इशू करती है जिसमें गवर्नर का साइन रहता है। एक रुपए के जो नोट होते हैं उसमें एक रुपए की जो करेंसी होती है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशू करती है, और दो रुपए या उससे अधिक की जो करेंसी होती है ना वो आरबीआई और उसमें साइन गवर्नर के द्वारा किया जाता है उसमें, उस करेंसी में। तो R B I may allow bring into India any currency note, Indian currency note of Government of India R B I subject to such terms and condition as R B I may stipulate. तो जो टर्म्स एंड कंडीशन इंपोज होगी उसके अंतर्गत आप इंडिया ला सकते हैं इंडियन करेंसी को या बैंक नोट को। दोनों में डिफरेंस मैंने बता दिया। करेंसी नोट कौन इशू करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और उसमें साइन किसका रहता है? फाइनेंस मिनिस्टर का। और एक रुपए या उस एक रुपए की जो करेंसी है वो नॉर्मली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इशू होती है, इसलिए उसे करेंसी नोट बोलते हैं। और दो या दो से अधिक रुपए के जो करेंसी होती है वो आरबीआई इशू करती है और उसमें साइन गवर्नर ऑफ आरबीआई के द्वारा किया जाता है।
अब import of foreign exchange into India, foreign currency, a person send into India, send into India मतलब भेज रहा है, अपने साथ ला नहीं रहा है कोई पर्सन, फॉरेन से भेजा जा रहा है नॉर्मल बैंकिंग चैनल के through without limit foreign exchange in any form other than currency note, bank note on traveller, क्योंकि ये तो फिजिकली ही लाया जा सकता है। तो फॉरेन एक्सचेंज इंपोर्ट करना है तो कोई भी person may send into India without any limit foreign exchange in any form, चाहे वो currency note other than currency note, bank note और ट्रैवलर चेक। ट्रैवलर चेक क्या होता है? एक फिक्स अमाउंट का चेक होता है जो इंटरनेशनल पेमेंट के लिए किया जाता है, जिसमें फिक्स अमाउंट पहले से प्री प्रिंटेड होती है, जिसको इंटरनेशनल फंड ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। तो अपन सेंड कर रहे हैं फॉरेन से डायरेक्टली, फॉरेन से डायरेक्टली सेंड हो सकता है। बेसिकली किसके किसके थ्रू होगा? बैंकिंग चैनल के थ्रू होगा, उसमें करेंसी का ट्रांसमिशन नहीं होगा, करेंसी, बैंक नोट ये सब ही इंडिया नहीं आएंगे, डायरेक्टली बैंकिंग चैनल के थ्रू आप फॉरेन करेंसी को और फॉरेन एक्सचेंज ला सकते हैं बिना लिमिट के। और ब्रिंग इनटू इंडिया, अब अपने साथ आप ला सकते हैं from any place outside without limit foreign exchange, subject to condition that such person make an on arrival in India a declaration in the to the custom authority at the airport in the custom declaration form. तो उसको एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि वो फॉरेन से कितनी करेंसी ला रहा है, कितने नोट्स ला रहा है, कितने ट्रैवलर चेक ला रहा है, कितनी वैल्यू का। कस्टम अथॉरिटी को डिक्लेरेशन देना पड़ेगा in the custom declaration form में। Provided that it shall not be necessary to make such declaration, नहीं देना पड़ेगा। Where aggregate value of foreign exchange in the form of currency note, bank note और ट्रैवलर चेक तीनों मिलाकर brought by such person at any one time is up to ten thousand dollar. अगर बैंक करेंसी, करेंसी नोट और ट्रैवलर चेक ये तीनों मिलाकर अगर एग्रीगेट दस हज़ार तक है तो देने की जरूरत नहीं है। और aggregate value of foreign currency note, केवल करेंसी नोट है, ध्यान रखिएगा, alone brought by the such person at one time is not exceeding five thousand. और अगर केवल करेंसी नोट है और पाँच हज़ार रुपये से अधिक का है तो फिर डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। अप टू फाइव थाउजेंड है, नो डिक्लेरेशन is required. तो इसका मतलब एक एग्जांपल ये है कि अगर आप सिक्स थाउजेंड का करेंसी नोट लाते हैं बैंक नोट लाते हैं थ्री थाउजेंड का और ट्रैवलर चेक लाते हैं वन थाउजेंड का, टोटल हो गया दस हज़ार। लेकिन ये फाइव थाउजेंड से अधिक हो गया है करेंसी नोट, देयरफॉर आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा टू the custom authority को in the C D F custom declaration form में। तो याद रखिएगा दस हज़ार तीनों के लिए एग्रीगेट लिमिट और पाँच हज़ार रुपये केवल करेंसी नोट से अधिक लाएंगे तो आपको डिक्लेरेशन कंपलसरी है देना पड़ेगा। नेक्स्ट अब इंपोर्ट ऑफ इंडियन करेंसी, मतलब मैं फॉरेन गया था और फॉरेन से वापस आते समय कुछ इंडियन करेंसी अपने साथ में ला रहा हूँ। Any P R I who gone outside India on a temporary visit may bring into India at the time of his return from any place outside India except from Nepal and Bhutan currency note of Government of India and R B I up to the, देखिए करेंसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और R B I notes up to an amount not exceeding twenty five thousand, मतलब मैक्सिमम पच्चीस हज़ार रुपये आप ला सकते हो, उससे अधिक नहीं ला सकते आप। उससे अधिक लाना है तो आप कन्वर्ट करवा के लाओ, फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करवा के लाइए। और नेपाल भूटान से अपन ला सकते हैं, कितना भी पैसा ला सकते हैं, बट जो डिनोमिनेशन होगा वो सौ रुपये से अधिक वाले नोट नहीं रहेंगे, क्योंकि ना नेपाल भूटान में बहुत ज़्यादा फेक करेंसी बनने लग गई थी और वो इंडिया आने लग गई थी। उसको रोकने के लिए आर बी आई ने ये नॉर्म्स बना दिए कि आप सौ रुपये से अधिक के डिनोमिनेशन के नोट्स वहाँ से नहीं ला सकते, बट सौ रुपये तक के लाइक बीस रुपये, दस रुपये डिनोमिनेशन, पचास रुपये, सौ रुपये, इन सभी के डिनोमिनेशन के नोट आप कितने भी अमाउंट से में ला सकते हैं। तो अदर देन नेपाल भूटान से अगर अपन इंडिया आ रहे हैं और तो कितने की करेंसी ला सकते हैं, मैक्सिमम पच्चीस हज़ार रुपये की। और अगर नेपाल भूटान से तो कितने भी लिमिट, कोई लिमिट नहीं है, लेकिन डिनोमिनेशन की लिमिट है up to hundred rupees. Last concept, issue of guarantee by an authorised dealer. An authorised dealer may give a guarantee in respect of debts, obligation or other liability incurred by P R I A own to a P R O I. मतलब अगर P R I I ने लोन लिया है P R O I से तो ऑथराइज्ड डीलर गारंटी दे सकता है P R O I को in respect of import on deferred payment term in accordance with approval by R B I for import on such terms. अगर इंपोर्ट डिफर्ड क्रेडिट सिस्टम में हुआ है, डिफर्ड पेमेंट टर्म में, तो इस केस में A D category one bank guarantee दे सकता है। किसके बिहाफ में? पी आर आई आई के बिहाफ में। किसको गारंटी? पी आर ओ आई को। Second, A D may give guarantee, letter of undertaking, letter of comfort in respect of any debts obligation incurred by P R I I own to P R O I for import of goods as permitted under the foreign trade practices, foreign trade policies.
तो A D category one guarantee दे सकता है पी आर ओ आई को on behalf of P I for import of goods. कोई भी गुड्स इंपोर्ट हुआ है तो पहला डिफर्ड पेमेंट में इंपोर्ट हुआ है, लेकिन इस केस में आर बी आई की अप्रूवल होनी चाहिए। सेकेंड केस में इंपोर्ट हुआ है कोई भी गुड्स का normal import as permitted under the foreign trade policy. Third, मैंने सर्विस के बारे में आपको बता दिया था, सर्विस अपन इंपोर्ट किए हैं तो एडी कैटेगरी वन बैंक हमारे बिहाफ में सर्विस प्रोवाइडर को गारंटी दे सकता है। And last, an A D category may subject to direction issued by R B I in this behalf permit a P R I I to issue corporate guarantee in favour of overseas lessor for financing import through operating lease. मतलब वाई लिमिटेड है, ये यू एस की कंपनी है, इसने ना फाइनेंस किया है एक्स लिमिटेड को एक मशीन, वो भी ऑपरेटिंग लीज के बेसिस पर। मतलब दस करोड़ की मशीन है, तीन साल के यूज करने के लिए दिया गया है। वाई लिमिटेड ने एक्स लिमिटेड को तीन साल के लिए यूज करने के लिए दिया गया है। तो जब भी आप मशीन लाओगे तो उसे इंपोर्ट माना जाएगा, चाहे वो लीज हो, चाहे सेल हो, चाहे किसी भी बेसिस पर हो। तो एक्स लिमिटेड ने मशीन एक्वायर की है ऑपरेटिंग लीज के बेसिस पर, operating not the finance lease, operating किराया रेंट देगी वो हर साल ना, या हर हाफ ईयर में या हर क्वार्टर में वो रेंट देगी एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड को उस मशीन यूज करने का। तो इसकी एक होल्डिंग कंपनी है एक्स लिमिटेड की, लाइक जेड लिमिटेड, वो वाई लिमिटेड को गारंटी दे रही है, कॉर्पोरेट गारंटी, प्रोवाइडेड जो ऑपरेटिंग लीज है वो are in conformity होना चाहिए with foreign trade policies and foreign exchange management current account transaction rule and R B I direction. तो तीन चीज़ों का कंप्लायंस होना चाहिए, foreign trade practice policies, foreign exchange management current account transaction rule two thousand और आर बी आई डायरेक्शन। तो इस केस में कॉर्पोरेट गारंटी दी जा सकती है लेसर को, that's a guarantee transaction. और लास्ट ट्रांजेक्शन कल अपन कर चुके थे ऑलरेडी, सर्विस इंपोर्टर के बिहाफ में गारंटी कितनी दी जा सकती है, तो पब्लिक सेक्टर के लिए था, याद रखिएगा एक लाख एक लाख से अधिक है तो इस केस में मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से परमिशन लेना पड़ेगा। और अगर प्राइवेट सेक्टर के बिहाफ में एडी कैटेगरी वन कितने की गारंटी दे सकता है, पाँच लाख डॉलर की। तो ये ओवरऑल अपना इंपोर्ट का कंसेप्ट पूरा कंप्लीट हो गया है।
टाइम लिमिट याद रखिएगा, import normal six month, deferred payment में कर रहे हैं पाँच साल, और नॉर्मल इंपोर्ट का एक्सटेंशन हो सकता है वन टाइम सिक्स मंथ और aggregate total extension period up to three month three years. और अगर एक्सटेंशन एक साल से अधिक का हो रहा है तो अपना जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो वन मिलियन यू एस डॉलर और ten percent of average import remittance during the last two year whichever is lower, उससे अधिक नहीं होना चाहिए। उससे अधिक होगा तो फिर आर बी आई की अप्रूवल लेनी पड़ेगी एक्सटेंशन लेने के। That's a overall concept of import.